Hi friends, welcome to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. आज weekend Tadka में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ गुड़ गच्चक की रेसिपी। आज हम जो ये गच्चक बनाने वाले हैं, ये आज हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट्स के साथ। तो Gud Dryfruits Gajak की ये प्रॉपरली रेसिपी है जिसका नाम है गुड़ गच्चक। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको यूज़ करने में हमें खूब सारे ड्राई फ्रूट्स चाहिए, गुड़ चाहिए, मखाने चाहिए, काजू, बादाम, नारियल का गोला हमने यूज़ किया है, मेलन सीड्स लिए हैं हमने, इसमें सफ़ेद तिल लिए हैं और साथ में थोड़ा सा हमने ये गुड़ भी लिया है। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई में डालेंगे सफ़ेद तिल, और ये सफ़ेद तिल ना बहुत अच्छे होते हैं, सर्दियों में खाने के लिए होते हैं और इनको अच्छे से हम अच्छे से ही हिला लेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते, और इसको मिक्स करते रहेंगे। बिना ऑयल के ही हमें इसे मिक्सअप करना है अच्छे से ताकि ये गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाएं। ये बहुत ही अच्छे होते हैं खाने में, आप ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी। और इस जो ये गच्चक है इसमें ये सफ़ेद तिल जब डलते हैं ना तो गच्चक का और ही अलग फ्लेवर आता है। तो ये गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए, मैंने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया। तो सेम कढ़ाई में हम डाल देंगे इसमें घी। तो मैंने वन स्पून घी डाला है बड़े वाला, और उसमें हम मखानों को रोस्ट कर लेंगे। मखाने बहुत अच्छे होते हैं हेल्थ में, ये तो आप सबको पता ही है, और जब ड्राई फ्रूट्स डलता है तो मखाने तो ज़रूर डलते ही हैं। तो अच्छे से हम इसको सबसे पहले मखानों को फ्राई कर लेंगे, और जब ये मखाने अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो हम इसको सेपरेट एक बॉल में निकाल के रख लेंगे। सेम कढ़ाई में सेम ऑयल में हम डाल देंगे बादाम, काजू, मेलन सीड्स और कोकोनट। तो ये हमारे रेडी हो चुके हैं, परफेक्टली रोस्ट हो चुके हैं, तो हम इनको भी बाहर निकाल लेंगे। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने गुड़ लिया ना, हम इस गुड़ को मेल्ट होने के लिए सेम कढ़ाई में रख देंगे। जितनी देर ये मेल्ट होना स्टार्ट होता है तो हम मखानों को अच्छे से अमाम दस्ते में पीस लेंगे, क्योंकि हमें ये क्रश क्रशी क्रश होता है ना, जैसे अच्छे से क्रंची टाइप में, वैसा चाहिए। प्रॉपर हमें नहीं पीसना है, ऐसे ही दरदरा सा हम बादाम काजू को भी दरदरा पीस लेंगे अमाम दस्ते में, और साथ में हम डाल देंगे इसमें। ये देख रहे हैं कि गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है और इस टाइम पे ये परफेक्टली मेल्ट हो चुका है सारा गुड़। तो सबसे पहले हम फटाफट से डाल देंगे तिल, फिर उसके बाद ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे जो हमने पीस के रेडी करके रखे थे, और फिर हम इसमें डाल देंगे मखाने जो हमने पीस कर रेडी कर लिए थे अमाम दस्ते में। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे और उधर अच्छे से जब हम मिक्सअप कर लेंगे, गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देंगे।
और अच्छे से ये हमारे रेडी हो चुके हैं। फटाफट से हम एक प्लेट में घी लगा लेंगे नीचे, ताकि जो हमारी गच्चक है वो चिपके ना बिल्कुल भी। और अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे घी में, प्लेट को घी से, और फिर उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये सारी गुड़ की जो बैटर है वो सारा हम इसमें डाल देंगे। और इसको हम अच्छे से जमने के लिए रख देंगे कम से कम वन आवर के लिए। तो आप देख सकते हैं पूरी प्लेट में हमारी जो गच्चक है, गुड़ का जो बैटर है वो परफेक्टली रेडी हो चुका है। वन आवर के बाद हम इसकी कटिंग करना स्टार्ट करेंगे। तब तक हम इसे जमने देंगे अच्छे से। धीरे धीरे करके हम इसकी कटिंग स्टार्ट कर देंगे और ऐसे हम इसके पीसेस निकाल लेंगे। तो बहुत ही दिखने में ये जितनी अच्छी लग रही है ना गच्चक, सर्दियों में इसको खाने का मज़ा ही अलग होता है। और कितने सारे इसमें ड्राई फ्रूट्स हैं, तो हर बाइट में ड्राई फ्रूट्स ही ड्राई फ्रूट्स आते हैं गुड़ के साथ। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। खाना खाने के बाद हर कोई गुड़ खाना पसंद करता है, तो मैंने तो ये गुड़ की गच्चक अपने किचन में बॉक्स में स्टोर करके रख ली है। तो आप कब बनाने वाले ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। Thanks for watching my video friend.